Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे kuttu ke aate ki puri, जो व्रत में खाई जाती है। kuttu ke aate ki puri बनाने के लिए हमने सबसे पहले दो उबले हुए आलूओं को ले लिया है और इनको हम कद्दूकस में से निकाल लेंगे। अब हम इसमें एक कप कुट्टू का आटा डालेंगे, थोड़ा सा सेंधा नमक अपने स्वाद के अनुसार, काली मिर्ची का पाउडर और इसमें हम हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं और हरी मिर्च को काट कर ना डालें क्योंकि इससे पूरियाँ फट सकती हैं। तो इन सभी चीज़ों को हम लेके हाथ से अच्छे से मिलाएंगे और मिक्स करने के बाद हम इनकी इस तरह से मुट्ठी बना करके देखेंगे। अगर इस तरह से मुट्ठी बन जाती है तो हमारे कुट्टू के आटे में आलू की मात्रा बिल्कुल सही है। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी मिलाएंगे और एक रोटी के जैसा आटा गूँथ लेंगे। एक साथ पानी पूरा नहीं डालें, थोड़ा-थोड़ा करके पानी मिलाएंगे और एक अच्छा सा आटे का डो तैयार कर लेंगे। आटा ना ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए। अब हम इसमें जो भी तेल या घी आप खाना चाहें उसको एक कढ़ाई में लेके गरम करेंगे और थोड़ा सा घी का चिकना हाथ बना करके इस आटे की छोटी-छोटी लोइयां बनाएंगे। लोई ज़्यादा बड़ी ना बनाएं, नींबू के आकार की हम इसमें लोइयां बनाएंगे क्योंकि ज़्यादा मोटी अगर पूरी बनाते हैं तो वो बीच से कच्ची-कच्ची लगती है। तो इसलिए इनको हाथ की मदद से ही इस तरह से हल्के-हल्के थप थपा के चारों तरफ से कोनों को भी, जो कोने फट जाते हैं इनको बनाते हुए, उनको भी सॉफ्ट सा कर लें और इस तरह से पूरी बना करके तेल के अंदर छोड़ेंगे। तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम आंच पर इसको बनाएं और तेल भी मीडियम गर्म ही होना चाहिए। ज़्यादा गर्म तेज तेल होने पर हमारी पूरियाँ जल सकती हैं, तो इसलिए थोड़ी सी मीडियम आंच पर ही इन पूरियों को हम तलेंगे और दोनों तरफ से हम इनको तलेंगे। ये देखिए कैसे हमारी पूरियाँ फूल करके ऊपर आ गई हैं और बहुत ही सुंदर पूरियाँ बनी हैं। तो इसी तरह से हम बाकी सभी पूरियों को भी निकाल लेंगे। तो ये हमारी पूरियाँ अब बिल्कुल तैयार है। अब बारी आती है टिप्स की। पहला टिप क्या है, इस तरह से मुट्ठी को बांध कर देखें तो आटा जो है हमारा ठीक बना होगा, यानी उसमें आलू की मात्रा ठीक है। अब दूसरा टिप है, आटे को ना ज़्यादा सख्त बनाएं ना ज़्यादा ढीला बनाएं और इसको ज़्यादा देर के लिए भी नहीं रखना है। तीसरा टिप है, लोई बनाने के लिए थोड़ा सा घी का हाथ ज़रूर लगा लें, उससे हमारी पूरियाँ अच्छी बनती हैं और फटेंगी भी नहीं। और चकले बेलन पे आप बना सकते हैं, पर वो किनारों से फट जाती है, तो इसलिए हाथ की मदद से ही पूरियाँ बनाएं तो ज़्यादा अच्छी बनेंगी। या फिर आप पॉलीथीन की थैली को भी इसको बनाने में यूज़ कर सकते हैं, अगर वो आपकी साफ़ सुथरी हो तो। तीस चौथा टिप, आटे को ज़्यादा सख्त नहीं बनाना है और ना ही ज़्यादा ढीला बनाना है और ज़्यादा देर के लिए उसको नहीं रखना। पांचवी ट्रिक है, तेल या घी जो भी आपने लिया है उसको मीडियम गरम रखें, ज़्यादा तेज़ आंच पर ना बनाएं। वीडियो अगर पसंद आई है तो इसको लाइक शेयर अवश्य कीजिए। तो मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।